गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग अच्छे होंगे। जैसा कि आप लोग स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, आज हम लोग पढ़ेंगे चचा छुक्कन ने ख़त लिखा, ठीक है? तो जैसा कि आपको पता है, हमारी वीडियो का पैटर्न सेम ही रहेगा कि पहले हम लोग ये पढ़ेंगे कि भाई ये चचा छुक्कन ने ख़त लिखा जो ये चैप्टर है, इसको लिखा किसने है है ना? यानी इम्तियाज़ अली ताज ने, ठीक है? तो पहले हम लोग उनके बारे में पढ़ेंगे और उसके बाद फिर ये ख़त को पढ़ेंगे कि क्या उन्होंने ऐसा ख़त में लिखा है जो हमें पढ़ना पड़ रहा है। ठीक है, इसके बाद फिर क्वेश्चन आंसर्स देख के अपनी वीडियो को फिनिश करेंगे। अच्छा देखिए, अगर मैं बीच का कोई चैप्टर नहीं बनाती हूँ तो मैं बार बार आप लोगों से कह रही हूँ कि वो चैप्टर सिलेबस में नहीं है, इसलिए हम उसे नहीं बना रहे हैं। हालांकि आपके टीचर्स हो सकता है आपको सारे चैप्टर्स करने को कहें कि नहीं सब करो, तो आप कर लीजिएगा, कोई बड़ा मामला नहीं है, लेकिन एग्ज़ाम में वो चैप्टर नहीं आने वाले हैं। ठीक है, हमारी एक बार जो एग्ज़ाम में आने वाले चैप्टर है वो पूरे हो जाते हैं तो उसके बाद जो चैप्टर मैंने छोड़े हैं बीच में वो भी मैं करवा दूँगी। ठीक है, चलिए तो शुरू करते हैं। सैयद इम्तियाज़ अली ताज 1900 में पैदा हुए हैं 1970 में इनकी वफ़ात हो गई है। ठीक है, लिखते हैं नाम सैयद इम्तियाज़ अली और ताज तखल्लुस था। बचपन से ही ज़हीन थे, यानी कि बचपन से ही बहुत दिमागदार थे, समझदार थे, तालीम में इन सब चीज़ों में बहुत दिलचस्पी थी। इब्तिदाई तालीम पहले घर पर फिर स्कूल में हुई। उन्हें कम उम्र में ही से ही थिएटर और ड्रामों का शौक़ था। ठीक है, यानी उन्हें ड्रामे करना ये सब करना बड़ा अच्छा लगता था। ड्रामा वो नहीं कि मुझे स्कूल नहीं जाना, पेट में दर्द हो रहा है, वो वाले ड्रामे नहीं। ओके, आगे लिखते हैं 1922 में उन्होंने अपना शाहकार ड्रामा अनारकली लिखा, जो 10 बरस के बाद 1932 में किताबी शक्ल में शाया हुआ। यानी 1922 में उन्होंने लिखा और उसके बाद 1932 में वो क्या हो गया, प्रिंट होके सबके सामने आ गया। इस ड्रामे में उनकी बेहतरीन तख्लीक़ी सलाहियतें नुमायाँ तौर पर नज़र आती हैं। यानी उनके अंदर कितनी आ, मतलब कहते हैं ना क्वालिटी है इस काम को करने की, ये चीज़ सबके सामने आ गई है ना। सलाहियतें यानी क्वालिटी, कि उनके अंदर कितना तरीक़ा है उस काम को करने का। अनारकली के बाद उन्होंने कोई भी मुकम्मल स्टेज ड्रामा नहीं लिखा, अलबत्ता यक बाबी ड्रामा, रेडियाई ड्रामा, फिल्मी कहानी और मकालमे लिखते रहे। यक बाबी यानी जिसमें सिर्फ एक ही चैप्टर हो, ठीक है। रेडियाई ड्रामा जो रेडियो पे पढ़े जाते हैं ड्रामे, फिल्मी कहानियाँ जो आपकी ये मूवीज़ वगैरह की कहानियाँ होती हैं, ठीक है, और मकालमे यानी डायलॉग्स, ये सब लिखते रहे। उन्होंने फिल्म साजी भी की और फिल्म हिदायतकार की हैसियत से भी खिदमत अंजाम दी। यानी कि उन्होंने क्या करा, फ़िल्म साजी भी की, यानी फ़िल्म बनाने का काम भी किया, और इसके अलावा जो फ़िल्म में हिदायत देते कि ऐसे नहीं ये ऐसे रखो, ऐसे नहीं ये ऐसे रखो, वो काम भी उन्होंने किया। सैयद इम्तियाज़ अली ताज की मज़ाहिया किताब, उनकी एक मज़ाहिया किताब है जिसका नाम है चचा छुक्कन के कारनामे। ठीक है, ये याद रखना है, क्या नाम है इनका, चचा छुक्कन के कारनामे। उसमें उनके अलग अलग कारनामों को लिखा है।
कहते हैं को उर्दू अदब में एक ख़ास मुकाम हासिल है। चचा छुक्कन उर्दू अदब का एक बेमिसाल मज़ाहिया किरदार है। अपने दिलचस्प अपना दिलचस्प गुफ्तगू और मज़ाहिया खेज़ हरकत की वजह से चचा छुक्कन का शुमार ज़िंदा किरदारों में होता है। यानी वो बहुत ज़्यादा अच्छा बोलने वाले, है ना, और बहुत ज़्यादा हँसी मज़ाक करने वाला किरदार है, इसलिए वो आज भी लोगों के दिलों में, जहनों में क्या है, बचा हुआ है, है ना, इसलिए वो ज़िंदा किरदार है। एक बात याद रहे कि इस सबक में साठ सत्तर साल पुरानी तहज़ीब और रहन सहन का नक्शा खींचा गया है। यानी देखिए आज के जो दौर है ना, उससे हम साठ सत्तर साल पुराने दौर में जा रहे हैं, बल्कि साठ सत्तर साल से भी ज़्यादा पुराना दौर है है ना। तो इसलिए क्या है कि आपको क्या है वो पुरानी चीज़ें याद रखनी होंगी कि जब हम लोग की तरह पेन, मोबाइल, टैबलेट ये सब चीज़ें नहीं होती थी, है ना, इलेक्ट्रॉनिक पेन्स ये नहीं होते थे। जब क्या होता था, लकड़ी के कलम बनाए जाते थे और उसे दवात में डिबो डिबो के चलाया जाता था, ठीक है। तो देखिए यहाँ लिखा हुआ भी है, चुनांचा लिखने पढ़ने का सामान भी पुराने ढंग का है। यहाँ जो आपके फाउंटेन पेन है या बॉल पाउंड पॉइंट पेन है जो हम लोग यूज़ करते हैं, जेल पेन या बॉल पेन, ठीक है, इनकी जगह निब वाले पेन हुआ करते थे, ठीक है, जिनको दवात की ज़रूरत होती थी और जब्स की ज़रूरत होती थी। देखिए दवात उसे कहते हैं जो इंक होती है, अब इंक ज़्यादा ना आ जाए ना, इसके लिए वो कुछ सॉफ्ट कपड़ा टाइप का रखा जाता था जिसे वो उसे पोंछ लेते थे ताकि इंक ज़्यादा ना आए, कभी कागज़ फट जाए, ठीक है। तो कहते हैं सैयद इम्तियाज़ अली ताज की तहरीर से लुत्फ़ अंदोज़ होने के लिए आपको इस पस मंज़र को क्या करना है, जहन में रखना ज़रूरी है। जब आप इन चीज़ों को समझ पाएंगे तो ही आप उनको पढ़ पाएंगे। तो अब देखिए हमारा आज का जो टॉपिक है वो है चचा छुक्कन ने ख़त लिखा। देखिए कुछ लोग इसे छिक्कन छक्कन कुछ भी पढ़ सकते हैं, लेकिन असल में ये छुक्कन है, ठीक है, चचा छुक्कन, ठीक। आगे आ जाइए। अब देखिए शाहकार लफ्ज़ मायने हम पहले पढ़ लेते हैं। तो शाहकार मतलब होता है सबसे बेहतरीन, है ना, जो सबसे बेहतरीन है, उससे बड़ा और बेहतरीन और कुछ नहीं है, ठीक है। अब यहाँ देखिए लिखा हुआ है मुनसरिम, मुनसरिम कहते हैं जो इंतज़ाम करने वाला होता है, ठीक है। मज़ाहिया खेज़, मज़ाहिया मज़ाकिया खेज़ का मतलब होता है आपका जिन पर हंसी आए, है ना, ऐसे काम, देखिए अक्लमंदी के कामों पे तो हंसी नहीं आएगी, जाहिर सी बात है बेवकूफ़ी के ही काम होंगे वो, ठीक है। गैब, गैब मतलब होता है पोशीदा, जो चीज़ें छुपी हुई हैं, ठीक है। यहाँ देखिए लिखा हुआ है खफीफ़, खफीफ़ मतलब होता है शर्मिंदा, ठीक है। ज़ियाफ़त, ज़ियाफ़त मतलब होता है दावत या खातिरदारी करना, ठीक है। पेचो ताब खाना यानी कि पेचो ताब खाना देखिए यहाँ क्या है, तिल मिलाना, यानी कोई चीज़ हमारी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ हो तो हम एकदम इसे झटपटा जाते हैं ना, अरे ऐसे नहीं करना है, ठीक है ना, ऐसे ही। देखिए यहाँ लिखा हुआ है मुकफ़्फ़ल, मुकफ़्फ़ल मतलब होता है जहाँ ताला लगा हो, ठीक है। शहपाना, शहपाना मतलब होता है उकसाना, किसी चीज़ को बढ़ावा देना, बहकाना, है ना। ये देखिए यहाँ लिखा हुआ है पैतरा बदलना यानी अंदाज़ बदल लेना, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे देखिए जुए शीर लाने का मतलब होता है कोई बहुत मुश्किल काम अंजाम देना। ज़ाया ज़ाया मतलब होता है बर्बाद होना। तौहीन मतलब होता है बेइज्जती हो जाना किसी चीज़ की, ठीक है। इसके बाद देखिए जमीउल मुनाका, मुनाकिब, है ना? जमीउल मुनाकिब का मतलब होता है अच्छी सिफत रखने वाला। अमीम अमीमुल एहसान अमीमुल एहसान का मतलब होता है आमतौर पर एहसान करने वाला। ज़ात ज़ाद इनायत की, यानी आपकी इनायत में इजाफ़ा हो, ठीक है? बफ़ज़ल इज़ाद इज़ाद है ना, खुदा की फ़ज़ल करम से, ठीक है? यहाँ देखिए लिखा है खमसुल औक़ात, यानी पाँचों वक्त, ठीक है? इसके बाद देखिए आ जाइए। मुजीब उल दवालत, यानी मुराद अल्लाह ताला से है, दुआ कबूल करने वाला, ठीक है? यहाँ देखिए आगे लिखा हुआ है तलफ़ नामा, यानी करम नामा। फिर देखिए यहाँ लिखा हुआ है तिमानत कल्ली, यानी कि मुकम्मल इत्मीनान, ठीक है? माया माया नेज़, यानी कि जो कहते हैं फ़ख्र वाला, है ना? इसके बाद देखिए यहाँ लिखा हुआ है वारिद हुआ, यानी वारिद हुआ मतलब पहुँच गया, ठीक है? शर्फ़, देखिए क्या लिखा है, शर्फ़ इफ्तिखार, यानी इज़्ज़त और इनायत का शर्फ़ है ना? मस्तूर मस्तूर मतलब होता है आपका तसव्वुर किया हुआ। चलिए तो अब हम लोग सबक को शुरू करते हैं। तो देखिए अब सबक का ख़ुलासा ये कहता है कि सुबह का वक्त था, चचा नाश्ता से फ़ारिग होकर सहन में कुर्सी पर बैठे थे। चच्ची बच्चों को चाय पिलाने में मशगूल थी, यानी चाचा जो हैं वो चाय वाय पी चुके थे मस्त एकदम, है ना? सहन यानी आँगन की तरफ बैठे हुए थे आराम से, और चच्ची जो है वो बच्चों को चाय वाय पिला रही थी। इतने में बंदू दौड़ता हुआ एक ख़त लेकर आया और चच्ची के करीब रख दिया। आ, मतलब वो क्या करने लगा, मतलब बाहर से उसे ख़त मिला होगा या कोई देने आया होगा डोर लॉक करके, तो उसने क्या करा, वो ख़त लेके चच्ची को लाके दे दिया, क्योंकि भाई जो ख़त देने आता था तो वो आ, बता देता था कि किसका ख़त है, है ना? तो उसे ही ख़त दिया जाता था। और आप जानते हैं कि पहले ज़माने में फ़ोन, मोबाइल ये सब चीज़ें तो होती नहीं थी, तो ख़त व किताबत के ज़रिए ही आपस में हम बातचीत करते थे, ठीक है। अब चच्ची के करीब जब लाके उस चीज़ को रख दिया गया तो क्या हुआ, ख़त आने आने की देर थी कि चचा ने सवालों की बौछार कर दी, यानी ख़त आने की बस देरी थी कि चचा ने देखा ख़त आया है, वो पूछने लगे किसका ख़त है, कहाँ से आया है, किसने भेजा है, है ना? बहुत सारे सवाल वगैरह उन्होंने शुरू कर दिए। इस बात पर चच्ची को गुस्सा आया, है ना? झल्ला कर बोली, मुझे गैब की बातों का इल्म नहीं है, ख़त खोलूँगी तो बता दूँगी कि ख़त किसका है और कहाँ से आया है, है ना? यानी उन्होंने ये कहा कि भाई गैब की बातों का इल्म नहीं है, बिना खोले मुझे कैसे पता चल जाएगा कि ख़त किसका है, ठीक है। आपने तो सवालों की बौछार ही कर दी। चचा शर्मिंदा होकर बोले, हमने आपसे पूछ कर ही गलती कर दी। अब अक्सर ऐसा होता है ना कि अगर हम कोई बात पूछे और सामने वाला खिसिया जाए तो हम कहते हैं अरे भाई हमने ही गलती कर दी तुमसे ही पूछ के, ठीक है। तो कहते हैं हमारी बला से ख़त किसी का भी हो, हमें कोई मतलब नहीं, ठीक है। बंधु ने चच्ची से कहा, मुनस्सर साहब की बेगम का आदमी जवाब के लिए मुंतज़िर है। यानी कि अब वो ऐसा होता था कि जो ग़ुलाम या ख़ादिम या नौकर जो भी होते थे सर्वेंट, वो ख़त लेके आते थे तो उनसे अगर ये ऑर्डर दिया जाता था कि भाई ना वापसी का उनसे ख़त भी लेते ही आना, क्योंकि अब हमने ख़त भेजा, मेरा आदमी वहाँ गया, ठीक है, उसने आपको ख़त दिया, अब वो वापस आ गया, अब क्या होगा, अब आप ख़त लिखेंगी, फिर अब आपका आदमी आएगा, फिर वो बेचारा, अब तो दो लोगों की दौड़ हो जाएगी। इससे बेहतर ये कि मेरे ही आदमी आपके पास ख़त लेके गया, अब आपने वहीं उसे जवाब भी लिख दिया तो वही लेके आ गया, तो एक ही इंसान की दौड़ हुई। आई बात समझ में? तो इसलिए कहा कि वो मुंतज़िर है, यानी वो आपके वेट में है, आप उसे ख़त लिख दीजिए। तो कहता है चचा ने फिर से खफागी मतलब खफगी यानी कि खफा होकर, है ना, का इजहार करते हुए पूछा कि मुनस्सर साहब की बीवी ने क्या लिखा है, मतलब अब उस ख़त में क्या लिखा हुआ। तो चची ने जवाब दिया कि रात के खाने पर मदऊ किया है, मुंशी साहब की बीवी मुझसे मिलना चाहती है, मदऊ किया है यानी दावत दी है, बुलाया है, ठीक है। मुंशी साहब हैं कोई दूसरे आदमी, वो उनकी जो वाइफ है वो मुझसे मिलना चाहती है, इसलिए मुनसरिम साहब ने मुझे कहा है कि भाई आप आ जाइए। इसीलिए मुनसरिम साहब की जो बीवी हैं उन्होंने मुझे मुंशी साहब की बेगमात को रात पर खाने पर बुला लिया है, दोनों लोग आओ, मिल लो, बातचीत कर लो, ठीक है। चचा ने फिर पूछा कि जनाना दावत है, अच्छा बच्चे तो साथ जाएंगे ही, तो बेग आ, मतलब कि, कि सिर्फ वो लेडीज़ की दावत है तो इसलिए जो है आदमी नहीं जाएंगे, लेकिन बच्चे तो साथ जाएंगे ही, है ना, मतलब चचा को खुद जाना था। तो बेगम साहिबा बिगड़ कर बोली नहीं, हमसायों को भी बुलाया, यानी हस्बैंड्स को भी बुलाया गया है, हस्बैंड भी जाएंगे। बाहर मुलाजिम जवाब के इंतज़ार में खड़ा है और दोनों अपनी बहस और तकरार में मशगूल हैं, ठीक है। बाहर जो दूसरा मुलाजिम है वो वहाँ पे बेचारा वेट कर रहा है कि किसी सूरत से मुझे जवाब मिले तो मैं अपने घर जाऊँ। चचा बोले कि इस ख़त का जवाब मैं ही लिख देता हूँ। चची के इनकार करने से चचा ने कहा हम क्या हमें ख़त लिखना नहीं आता, मतलब अब देखो कोई ख़त मेरे लिए आया है तो उसका जवाब मुझे लिखना चाहिए ना, ज़्यादा बेहतर रहेगा, है ना, मैं अपनी फीलिंग्स को ज़्यादा अच्छे से एक्सप्रेस कर पाऊँगी। लेकिन चचा ने क्या कहा, नहीं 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 जवाब तो मैं दे देता हूँ। तो चाची ने कहा नहीं मैं खुद जवाब दूंगी। अब चचा को गुस्सा आ गया कि क्या भाई हमें ख़त लिखना नहीं आता जो आप हमें मना कर रही हैं, ठीक है। तो अब ख़त, अब जब ये बात हो गई, वो नाराज़ हो गए, तो ख़त का जवाब लिखना ऐसी कोई बड़ी बात तो है नहीं। दोनों में बहस हो रही थी कि छुट्टन को उछाल आने पर सारी चाय क्या हो गई, कपड़ों पर गिर गई, ठीक है। अब क्या हुआ, छुट्टन उनका बेटा है, उसकी वजह से सारी चाय क्या हो गई, ठीक है, कपड़ों पे गिर गई थी। तो अब क्या हुआ, इधर मुलाजिम ख़त के जवाब का मुंतज़िर है, इधर चाचा का सवाल पर सवाल हो रहे हैं। मजबूर होकर चची ने कहा कि भाई चाचा से कि तुम ही जवाब लिख दो, ठीक है। अब क्या हुआ, चाचा तो खुशी से उछल पड़े, यानी उन्हें बड़ी खुशी हुई, कह रहे वाह मुझे जवाब लिखने को मिल गया, ठीक है। और ख़त व किताबत से मुताल्लिक़ ज़रूरी सामान फ़राहम करने में जुट गए, यानी इकट्ठा करने में कि ख़त और किताबत के लिए जो जो सामान ज़रूरी है वो सब मैं कलेक्ट कर लूँ लगे, ठीक है। और लगे अपने मुलाजिमों और घर वालों को बुरा भला कहने, क्योंकि उनका सामान जगह पे नहीं है तो वो डांटने लगे कि मेरा ये सामान कहाँ है, मेरा वो सामान कहाँ है। अभी मैंने आपको बताया कि भाई उसके लिए निब वाला पेन होता था, वो निब वाला जो पेन है उसमें निब भी अलग से होती थी, इंक होती थी, फिर इंक को साफ़ करने के लिए कपड़ा होता था, फिर ख़त लिखने के लिए अलग तरह के कागज़ होते थे, फिर ख़त को लिफाफे में बंद करके ग्लू से चिपकाया जाता था, वो ताम झाम सारा होता था, वो सब इकट्ठा करने में वो लोग लग गए। अब खुद तो लगे लगे घर के सारे मुलाजिम यानी जितने भी नौकर थे उन सबको भी लगा लिया, बच्चों को भी लगा लिया कि चलो ढूंढ के दो, चलो ढूंढ के दो ये सामान मुझे। पल भर में सारा घर काम में मसरूफ़ हो गया, खुदा खुदा करके तमाम चीज़ें इकट्ठा हुई, ठीक है। यानी कि सारे घर को काम पे लगा दिया, तुम ये ढूंढ के लाओ, तुम वो ढूंढ के लाओ, तुम वो ढूंढ के लाओ, खुद बैठ गया ख़त लिखने के लिए, ठीक है। और अल्लाह अल्लाह करके सारी चीज़ें उन्हें मिल पाई। चचा ने चश्मा लगाया और ख़त लिखना शुरू किया। लड़ अब देखिए अब क्या हुआ, चश्मा लगा के ख़त लिखना शुरू कर दिया। अब देखिए आगे क्या क्या होगा। लड़के ख़त से मुताल्लिक़ सामान लिए उनके इर्द गिर्द खड़े हो गए। सारे लड़के जितने भी थे सब उनके आसपास खड़े हो गए कि ये ख़त का ये सामान है, ये ख़त का ये सामान है। अब चचा ने ख़त लिखना शुरू किया तो कलम की निब गायब थी। अब क्या, अभी मैंने आपको बताया जो कलम होता था उसमें आगे निब लगी होती थी, वो निब क्या हो गई थी, गायब थी। अब चचा मुलाजमों पर बरस पड़े, बरस पड़े यानी गुस्सा हो गए कि भाई तुम लोग कोई चीज़ जगह पे नहीं रख सकते, इस तरह से, है ना। चची ने कहा ये कलम नहीं तो मेरा कलम ले लो। अच्छा उस ज़माने में जैसे अब आपके पास अपना पेन है, आपके भाई बहनों पास अपने अपने पेन होंगे, तो वही उन्होंने कहा कि अगर आपका कलम नहीं चल रहा है तो आप मेरा कलम ले लीजिए, ठीक है। इतनी देर में बन्नो कलम लेकर आ गई और बोली, अब्बा मियाँ ने कल अज़ारबंद डालने के लिए इसका आ, इसका निब उतारा था। अज़ारबंद किसे, जिसे हम लोग ज़ारबंद कहते हैं ना, ठीक है, वो डालने के लिए अब्बा ने ये निब मंगाई थी, इसलिए उन्होंने वहीं फेंक दी, ये लीजिए मैं आपको ला के देती हूँ। तो बेटी की बात सुनकर चचा की आवाज़ का जो सुर था वो क्या हो गया, मध्यम हो गया, धीरा हो गया, है ना। वरना तो बहुत ज़ोर ज़ोर से चीख रहे थे कि मेरा सामान छू लेते हैं, उठा लेते हैं, और जब पता चला यार मैं नहीं छुआ था तो चुप हो गए, ठीक है। बन्नों से कलम लेकर ख़त लिखना शुरू कर दिया। अभी अलक़ाब ही लिखा था कि ख़त का कागज़ फाड़ डाला, ठीक है। अब क्या किया, सिर्फ अभी अलक़ाब अस्सलाम वालेकुम खैरियत से हैं यही लिखा था बस, और जो कागज़ था वो फट गया। दूसरा दूसरा कागज़ मंगवाया, इस पर स्याही का बड़ा धब्बा लग गया। अब क्या हुआ, दूसरा कागज़ मंगाया, उस पर इंक गिरा दी जनाब ने। आगे क्या कहते हैं, एक मिनट, हाँ आगे क्या कहते हैं, अब इस कागज़ को भी फाड़ दिया। फिर तीसरा कागज़ मंगवाया, दो तीन लाइनें लिखकर उसको भी फाड़ डाला। ख़त का कागज़ों की कॉपी मंगवा ली। अब क्या हुआ, ख़त के जो कागज़ की कॉपी थी पूरी वो पूरी मंगवा ली गई, ठीक है। और ख़त बेफिक्री से लिख से लिखने बैठ गए, ठीक है। पौने घंटा हो गया, पौन घंटा हो गया यानी तकरीबन पैंतालीस मिनट हो गए, ठीक है। ख़त आज पूरा होना है ना कल, ठीक है। अब ये ख़त जो है वो ना तो आज पूरा होगा ना ही कल पूरा होगा, क्योंकि अब चचा लिखने बैठे हैं। इधर चची बार बार ख़त ख़त्म करने का तकाजा कर रही थी कि भाई जल्दी जल्दी ख़त्म करो इसे, लेकिन ख़त है कि पूरा होने का नाम ही नहीं लेता, ठीक है। चची ने कहा कलम दवात मुझे दो, मैं अभी दो मिनट में ख़त लिख देती हूँ। मगर चचा अपनी बेइज्जती कैसे बर्दाश्त करते कि मतलब ये वाली बात हो जाती कि देखो चचा ख़त नहीं लिख पाए है ना, तो चचा अपनी बेइज्जती कैसे बर्दाश्त कर पाते थे, इसलिए उन्होंने कहा ख़त तो मैं ही लिखूँगा।
ख़त लिखते रहे और कागज़ रद्दी करते रहे, यानी कुछ गलती, कहीं कुछ गलती, कहीं कुछ गलती और कागज़ को फाड़ फाड़ के फेंकते रहे। गर्ज ढेर, डेढ़ घंटा हो गया। अब कितना घंटा हो गया? डेढ़ घंटा, ठीक है। डेढ़ घंटे में ख़त्म कर ख़त ख़त्म करके चचा ने बाहर मुलाजिम के हवाले किया। मज़े की बात ये हुई कि दोपहर में मुंसरी साहब की जो बीवी थी उनके यहाँ से फिर एक लिफाफा आया। उस लिफाफे में चचा का लिखा हुआ ख़त रखा था और साथ ही उसमें मजमून का रुका था और क्या लिखा हुआ था? चची ने ख़त खोल कर देखा तो उसमें एक ख़त लिखा था, यानी उन्होंने क्या करा, वो ख़त लेके भेज दिया, ठीक है, वो चले गए। और दोपहर में ही वहाँ पे क्या हो गया, दोबारा से एक ख़त वापस आया और उस ख़त में क्या था, एक तो चचा का लिखा हुआ ख़त था और दूसरा उन्होंने दोबारा से लिखा था अपना ख़त। तो जो उनका ख़त था उसमें उन्होंने लिखा था, प्यारी बहन, शायद गलती से किसी और के नाम का ख़त मेरे नाम के लिफाफे में रख दिया गया है, इसलिए मैं ये ख़त वापस भेज रही हूँ। मेहरबानी करके मुलाजिम को ज़बानी इत्तला दे दीजिए कि आप रात को तशरीफ़ ला रही हैं या नहीं। इसके बाद चची ने चचा का लिखा हुआ ख़त पढ़ा, उस ख़त में लिखा था, समझ में आई, यानी कि चचा ने इतना भयानक ख़त लिखा था कि वो जो आ, उनकी मुंसरिम साहब की बीवी थी उनको वो समझ में ही नहीं आया, उन्हें लगा शायद ये किसी दूसरे का ख़त है, ठीक है, इसलिए उन्होंने क्या करा, वो ख़त भी वापस कर दिया और साथ में एक दूसरा ख़त लिखा। अच्छा, अब उन्होंने ये बात इसलिए कही कि भाई मेहरबानी करके ज़बानी इत्तला दे दे, यानी ज़बान से ही कह दे कि आप आ रही हैं, यानी क्योंकि पहला ख़त उन्होंने डेढ़ दो घंटे में लिखा था तो मुलाजिम देर से पहुंचा होगा, तो मुलाजिम ने जाके बताया होगा कि बीबी साहिबा वहाँ पे हम इतने घंटे खड़े रहे, है ना, तो इसलिए उन्होंने कहा। अब चची ने क्या करा, चचा का ख़त लिखा, पढ़ा कि क्या चचा ने लिख के भेजा था, तो लिखा था, अच्छी सिफ़ात रखने वाले, एहसान करने वाले, आपकी इनायत में इजाफ़ा हो, खुदा के फ़ज़ल करम से यहाँ सब खैरियत से है और पाँचों वक्त आपकी सेहत व तंदुरुस्ती से की अल्लाह ताला से दुआएं मांगते हैं। सूरत हाल ये है कि आपका करम करमनामा खुशी के लम्हे में पहुंचा, मुकम्मल इत्मीनान रखिए, मुकर्ररा वक्त पर हाज़िर होने का शर्फ़ बाइस फ़ख्र तसव्वुर होगा। अब देखिए यहाँ पे क्योंकि ये खुलासा है इसलिए यहाँ पे बहुत आसान ज़बान में आपको लिख दिया गया है, अदरवाइज़ अगर आप उनका ख़त पढ़ेंगे तो आप देखेंगे कि उसमें कितने मुश्किल अल्फाज लिखे हैं, है ना। देखिए मुश्किल अल्फाज फ़ारसी दानी का एहसास दिलाना ये बड़े लोगों के साथ किया जाता था, अपने दोस्तों के साथ या अपने रिश्तेदारों के साथ इस तरह से अल्क़ाब व अदाब और बहुत मुश्किल अल्फाज नहीं लिखे जाते थे, ठीक है। इसलिए उनको ऐसा लगा कि शायद ये ख़त किसी और का लिखा हुआ है जो कि मुझे मिल गया है। आगे बात समझ में, आगे चलते मतलब ख़त में वो यही लिखना चाह रहे थे कि ठीक है आपने ख़त भेजा, ख़त पढ़कर बहुत खुशी हुई, है ना, आप सब यहाँ तो सब खैरियत है, उम्मीद करते हैं आप लोग भी खैरियत से होंगे और हम भी पाँचों वक्त की नमाज़ में आपके लिए दुआ करते हैं कि अल्लाह पाक आपको खैर और आफ़ियत से रखे, है ना।
और जो मुकर्ररा वक्त है, यानी जो टाइम आपने मुकर्रर किया है, हम सब उसी टाइम पे पहुंच जाएंगे। तो लिखना वो इतनी सिंपल सी बात चाह रहे थे। अरे सिंपल लिख देते, हाँ वालेकुम अस्सलाम या अस्सलाम वालेकुम, और आपका ख़त मिला, बड़ी खुशी हुई, इंशाअल्लाह हम लोग रात में आ रहे हैं डिनर पे। इतनी सी बात लिखने में कितना टाइम लगता है कि नहीं? लेकिन नहीं, उन्होंने अपनी सारी जितनी भी कहते हैं ना महारतें थी वो सब उसमें लिख डाली, ठीक है। इसलिए ये ख़त यहाँ पे आपको पढ़ा है। अब देखिए सवाल जवाब की अगर हम बात करें, चच्ची को दावत पर किसने मदऊ किया था, किसने बुलाया था? तो आपने भी पढ़ा, मुंसरिम साहब की बीवी ने बुलाया था। आगे आ जाइए, अगला सवाल लिखा था ख़त किसका था और उसमें क्या लिखा था? तो अभी मुंसरिम साहब की बीवी का था और रात को खाने पर बुलाया गया था। चची और चचा छुक्कन पर क्यों नाराज़ हुई थी बताइए? चची क्यों नाराज़ हुई थी? क्योंकि वो एक घंटे से आ, काम आ, कर रहे थे और किसका है, क्यों है, सवालों की बौछार कर दी थी, है ना। अगला सवाल देखिए, कलम देखकर चचा छुक्कन क्यों खफा हो गए थे? क्योंकि कलम की जो निब थी वो गायब थी, ठीक है। अब निब ना होने की वजह से उन्हें गुस्सा आ गया था। अगला लिखा है ख़त का जवाब लिखने में ताख़ीर क्यों हुई? यानी ताख़ीर का मतलब होता है देर, है ना। देर क्यों हुई थी? तो आपस में ही दोनों लड़ने लगे थे और फिर चचा लिखने बैठे थे, तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि आम ज़बान में लिख दिया जाता, ठीक है। अगला सवाल है कि चचा छुक्कन ने ख़त का जवाब लिखने में क्या क्या ज़रूरी सामान फ़राहम करने किए जाने का हुक्म दिया था? तो बहुत सारे सामान थे भाई, कलम हो, दवात हो, कागज़ हो, लिफाफा हो, अभी मैंने आपको सब बताया है ना। निब को साफ़ करने वाला कपड़ा भी होना चाहिए, सब चीज़ें। चचा छुक्कन के ख़त को मुंसरिम साहब की बीवी ने क्यों वापस कर दिया? तो वो इतना कठिन, इतना मुश्किल लिखा हुआ था कि उन्हें लग रहा था कि शायद ये किसी और का ख़त है जो मेरे पास आ गया है, इस वजह से उन्होंने उसे वापस कर दिया था, ठीक है। अब ये ज़बान और कवायद की बात अगर हम कर लें तो फिर से यहाँ पे आपको कुछ मुहावरात दिए गए हैं, इसे आप लोग खुद से बना लीजिएगा। इल्मी काम में अगर हम बात करते हैं तो अमली काम में यहाँ पे आपको चचा और चच्ची के माबैन दिलचस्प मुकालमों को अपने लफ्ज़ों में लिखना है, यानी जो उन दोनों के बीच में बातें हुई उनके जो डायलॉग्स हैं वो आपको अपने ज़बान में लिखने हैं। तो जो आपको अच्छे लगे आप लिख लीजिएगा। यहाँ पे कुछ हैं जो मैंने आपको बता दिए, अगर आप चाहें तो ये लिख सकते हैं, ठीक है। अब मैंने स्क्रॉल कर दिया, आप लोग आराम से रोक के इसे देख सकते हैं, लिख सकते हैं। उम्मीद करती हूँ यहाँ तक आप लोग सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। कोई डाउट हो, कोई कन्फ्यूजन हो तो आप लोग मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। आ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाकी जाते जाते आप लोग से यही रिक्वेस्ट रहेगी कि वीडियो कैसी लगी है ये आप लोग कमेंट में ज़रूर बताया करें और वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करा करें ताकि उनको भी उर्दू पढ़ना आसान हो सके उनके लिए भी, ठीक है। चलिए, थैंक यू फॉर वॉचिंग।